तो देखो टेंशन नहीं लेना, पहले ही बता देता हूँ कि तुम्हें ये ड्रामा वाला मजा देगा, बट रुको पहले ये सुनो। तो देखो भाई आज नेटफ्लिक्स के प्लेटफॉर्म पर काफी अतरंगी सतरंगी ultra legendary pro max type की ड्रामा सीरीज रिलीज की गई है, नाम है beef.
क्या कहा तूने?
फिर से बोल, हिम्मत है तो बोल ना।
यस मैं भाई इस ड्रामा सीरीज को देखने के लिए आपको टोटल 10 एपिसोड देखने हैं इसके सीजन में, और सीजन 1 में ही इसकी जो कहानी उसको पूरी तरीके से एंड कर दिया गया है। कुछ कुछ डोर्स ओपन किए गए हैं, अगर मेकर्स चाहें तो कहानी को आगे बढ़ा सकते हैं अगर ये हिट हुआ तो। लेकिन आपके लिए अच्छी बात यह है कि सीरीज को हिंदी डब में रिलीज किया गया है और इसकी डबिंग काफी बढ़िया। अच्छी बात आपके लिए यह नहीं है कि अगर आप सीरीज को फैमिली के साथ देखना पसंद करते हो, स्पेशली ड्रामाज वगैरह को, तो आप इसको अपनी फैमिली के साथ नहीं देख सकते, क्योंकि मैं भाई आपको सीरीज में बहुत सारे एडल्ट सीन्स देखने को मिलेंगे और अच्छा खासा लास्ट में वायलेंस भी आपको देखने को मिलेगा। तो family lovers tata bye bye. But मैं भाई इनकेस अगर आप एक ड्रामा लवर हो तो क्या वाकई में इस सीरीज के माल में उतना दम है जो कि आपका टाइम और अटेंशन डिजर्व करती है? नहीं बजा, चलो पता करते हैं। देखो भाई अगर कहानी की बात करें तो सीरीज की जो कहानी वो फॉलो करती है डैनी और एमी के कैरेक्टर को, जहां पर भाई डैनी अपना एक कोरियन कॉन्ट्रैक्टर है, मीन घर की जो छोटी मोटी दिक्कतें होती हैं उसको कॉन्ट्रैक्ट लेकर के ठीक करता है। दूसरी तरफ जो अपनी एमी है, कह सकते हो एक एंटरप्रेन्योर है। वो क्या करती है जब सीरीज को आप देखोगे तो आपको पता चलेगा। लेकिन मैं भाई इस सीरीज की कहानी उस टाइम स्टार्ट होती है जब एक दिन ये दोनों रोड पर टकराते हैं। मीन्स उस एक्सीडेंट में कुछ ऐसी सिचुएशन बनती है जिसकी वजह से ये दोनों एक दूसरे के पीछे पड़ जाते हैं और एक नॉर्मल बात को लेकर के मैं भाई ये दोनों इतना ज्यादा भयानक आगे बढ़ जाते हैं कि एक दूसरे के खून के प्यासे हो जाते हैं। और फिर इन दोनों के रिवेंज में इनकी फैमिली कैसे स्ट्रगल करती है, क्या क्या होता है, दुनिया जमाने की जो चीजें आपको देखने को मिलती हैं उन साइड को जानने के लिए आपको इस सीरीज को देखना पड़ेगा। सिंपली अगर मैं बताऊं कि ये सीरीज किसके लिए काम करेगी किसके लिए नहीं काम करेगी, तो बस मैं इतना ही बोलूंगा कि मेरे भाई इन केस अगर आप एक ड्रामा लवर हो, मींस अगर आपको डार्क ड्रामा देखना पसंद है, रिवेंज स्टोरी आपको पसंद आती है, तो डेफिनेटली इस सीरीज के कॉन्सेप्ट में या फिर इसकी कहानी में आपको वो इंग्रेडिएंट मिल जाते हैं, आपको जो कैरेक्टर्स देखने को मिलते हैं इतना एंगेज करके आपको इसके साथ रखेंगे जिसकी वजह से ये सीरीज आपको मजा दे देगी। लेकिन इनकेस अगर आप एक ड्रामा लवर नहीं हो, आप एक मासी कंटेंट लवर हो, तो भाई बस मैं इतना ही बोलूंगा कि इस सीरीज में आपको मास वाली जो चीजें हैं वो देखने को नहीं मिलेंगी। मतलब कह सकता हूं कि ऐसा कोई वाव मोमेंट आपको देखने को नहीं मिलेगा जिसको देख करके आप ताली बजाने लगोगे। ना ना ना, सीरीज केवल ड्रामा को बेचती है और ड्रामा के अकॉर्डिंग जो आपको कॉन्फ्लिक्ट्स देखने को मिलते हैं डैनी और एमी के कैरेक्टर को लेकर के, वही कहीं ना कहीं आपको इस सीरीज के साथ कनेक्ट करके रखती हैं, जो कि आपको सडनली मजा नहीं देंगे, धीरे धीरे करके आप इनको एंजॉय करते हो। तो अगर मासी ऑडियंस इसको देखने जाते हैं और ज्यादा धूम धड़ाके की उम्मीद के साथ इसको देखने जाएंगे तो ये आपको डिसअपॉइंट करेगी। बाकी मैं भाई सीरीज के कॉन्सेप्ट को थम्स अप है, मींस जो आपको कहानी देखने को मिलती है वो आपको बहुत ज्यादा फ्रेश फील होगी, जो आपको चीजें देखने को मिलती हैं, जो आपको कैरेक्टर डेवलपमेंट देखने को मिलती है, वो सब काफी बढ़िया तरीके से इस सीरीज में काम करती है। बाकी ज्यादा कुछ बोलने के लिए है नहीं इस सीरीज में, तो एक बार मैं फिर से रिमाइंड करा देता हूं कि अगर आप एक ड्रामा लवर हो तो डेफिनेटली आप इस सीरीज को धीरे धीरे करके एंजॉय कर सकते हो, क्योंकि इसकी जो डार्क कॉमेडी है, जो कॉन्सेप्ट है, वो आपको पसंद आएगा। बट अगर आप एक मासी ऑडियंस हो तो इस सीरीज को इजीली स्किप कर सकते हो, आपके लिए कुछ भी धूम धड़ाका इसमें नहीं है। और बस मैं इन्हीं सारी चीजों को ध्यान रखते हुए इस सीरीज को रेट करूंगा 7.3 आउट ऑफ 10 स्टार। तो अगर आपने इसको देख लिया तो सुनते हैं कि आपको सीरीज कैसी लगी, वीडियो चलेगी तो इसको लाइक करना, SUBSCRIBE करना। इस वीडियो देखने के लिए मैं फिर से मिलता हूँ नए वीडियो में। टिल then bye bye.